Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो BPSC TRE 2.0 से रिलेटेड जो अपडेट है वो मैं आपको बताना चाहूँगी। और BPSC से रिलेटेड नियुक्ति पत्र की जो तिथि है वो घोषित हो चुकी है। टीआरई थ्री की भी तैयारी शुरू हो चुकी है। एंड सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो चुका है क्योंकि टीआरई वन में अब जो है डेटा इनका सामने आया है कि हमारे पास इतने पद खाली हैं। इन्होंने टीआरई वन में Supplementary Result दिया 2000 के आसपास। और आप सोचो कि सारी सीट इन्होंने बचा ली थी क्योंकि आप सभी जानते हो कि आने वाले समय में भी इनको भर्ती निकालनी थी, इसी वजह से और कोई रीज़न नहीं था। जो भी है मैं आपको बताने वाली हूँ। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें ताकि आपको अपडेट मिलता रहे। सबसे पहले तो ये देख लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि एस्टेट के लिए बहुत सारे अभ्यर्थी रिक्वेस्ट कर रहे थे कि डेट बढ़ा दिया जाए। फाइनली इसकी तिथि सात तक जो है जारी हो चुका है। एंड एक और नोटिस आई थी कि सात जनवरी तक जो भी शिक्षक हैं टीआरई वन के, अगर उन्होंने योगदान नहीं लिया है तो वो कृपया करके जल्दी से ले लें, अदरवाइज उनकी नियुक्ति को जो है रद्द कर दिया जाएगा। तो ये भी एक इन्फॉर्मेशन है। और आप यहाँ पर देख सकते हो बिहार विद्यालय एस्टेट के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। एस्टेट के लिए सात जनवरी तक आवेदन होगा, पहले अंतिम तिथि दो जनवरी थी। तो आप एस, सब एस ई बी सब S E B S TET दो हज़ार चौबीस डॉट कॉम पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। बोर्ड ने जारी नोटिस में कहा कि अत्यधिक भीड़ भीड़ के कारण पोर्टल बंद हो गया है, फॉर्म भरने की अवधि बढ़ा दी गई है, पोर्टल जल्द ही शुरू होगा। इससे पहले बिहार बिहार बोर्ड ने कहा था कि अभ्यर्थी के डमी एडमिट कार्ड वेबसाइट पर छह जनवरी तक उपलब्ध रहेंगे। ठीक है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ भी याद दिलाना चाहूँगी, डीएलएड परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं तेईस पच्चीस से, और पंजीयन जो है जारी होगा सत्ताईस फरवरी को। तो ये डीएलएड के डीएलएड से रिलेटेड है, तो आप ये भी देख सकते हो। बट याद रखना कि एस्टेट के लिए आवेदन की तिथि सात जनवरी तक बढ़ा दी गई है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, आपको पता है कि गांधी मैदान में जो है नियुक्ति पत्र की तैयारी शुरू हो चुकी है और पच्चीस हजार शिक्षक को ते, तेरह को मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री जी के हाथों से पाएंगे वो नियुक्ति पत्र नियुक्ति पत्र। गांधी मैदान में होगा मुख्य समारोह और उनतीस जिलों के शिक्षक आएंगे यहाँ पर। नवनीत शिक्षकों को गांधी मैदान और शेष को जिलों में ही दिया जाएगा। BPSC की ओर से चयनित जो दूसरे चरण में जो शिक्षक हैं वो सभी इसमें शामिल होंगे। सभी नहीं, मतलब एक एक दो दो अभ्यर्थी को हर जिले से बुलाया जाएगा। वैसे टोटल देखा जाए तो पच्चीस हजार शिक्षक को बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा दूसरे चरण चरण में चयनित पच्चीस हजार शिक्षकों को गांधी मैदान में तेरह जनवरी को नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा। सीएम नीतीश कुमार इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। वहीं इस दिन राज्य के अन्य जिलों में भी नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होगा। इसमें शेष शिक्षकों को औपबंधिक नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। इसके साथ साथ पहले चरण में पूरक रिजल्ट वाले दो हजार सात सौ बहत्तर शिक्षकों को भी नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने बुधवार को सभी प्रमंडल और जिले के जिलों को दिशा निर्देश भेज दिया है। BPSC द्वारा पहले चरण में नियुक्त शिक्षकों को भी नवंबर 2023 को गांधी मैदान समेत अन्य जिलों में औपबंधिक नियुक्ति पत्र सौंपा गया था। इसी तर्ज पर जो है दूसरे चरण में कार्यक्रम तय किए गए हैं।
दूसरे चरण में बानवे हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। तो बानवे हज़ार से अधिक और एक लाख बाईस हज़ार के आसपास सीट थी, तो इसमें भी सीटों की संख्या बहुत ज़्यादा खाली है, ठीक है। इवन एक से एक अभ्यर्थी का दो दो जगह रिजल्ट आया है। तो अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है जिनकी काउंसलिंग जिलों में चल रही है। पटना के गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र पाने वाले शिक्षकों को बसों से जिल, जिलों से भेजा जाएगा। 600 से अधिक बसों से शिक्षक पटना लाए जाएंगे। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए विभाग में 6 जनवरी को एक बैठक भी रखी गई है। पटना समेत छह प्रमंडलों के उनतीस जिलों के शिक्षक गांधी मैदान आएंगे। तीन प्रमंडल भागलपुर, कोसी और पूर्णिया के सभी जिलों के शिक्षक गांधी मैदान नहीं आएंगे। इन्हें जिले में ही औपबंधिक नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। पटना, नालंदा और वैशाली जिले के सभी नवनियुक्त शिक्षक तेरह जनवरी को पटना आएंगे। तो यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन है। तो आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत जल्द आप लोगों को ज्वाइनिंग लेटर भी मिलने जा रहा है। और वहीं पर ये इतने फास्ट तरीके से काम कर रहे हैं कि बाकी के स्टेट वाले तो सोच ही नहीं पा रहे हैं कि हम भर्ती निकालें कि ना निकालें, कि बिहार वाले ही इतना भर्ती निकाल रहे हैं। तो थोड़ा सा इनको और विराम ले लेना चाहिए ताकि दूसरे स्टेट वाले भी सोचें थोड़ा सा कि आप अपने यहाँ भी वैकेंसी निकाल दो ताकि आपके राज्य के बच्चे दूसरे जगह पर ना जाएं, ठीक है। तो ये एक चीज़ है, आपको पता है कि तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी शुरू हो चुकी है। सभी जिलों से रिक्त पदों की प्राप्त की जा रही है जानकारी। और ये आप देख सकते हो कि पहले चरण में बीस हज़ार पद जो हैं खाली हैं, इसमें जोड़े जाएंगे। आप सोचिए इस बीस हज़ार में से अगर दस हज़ार भी Supplementary Result आता तो जो एक एक नंबर से दो दो नंबर से बाहर थे उनका भी नाम में उनका भी तो सिलेक्शन हो जाता, बट इन्होंने इसके बारे में नहीं सोचा। आप देख सकते हो कि BPSC से दूसरे चरण में चयनित शिक्षकों की काउंसलिंग जिलों में चल रही है। इसके साथ ही तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति को लेकर भी तैयारी शुरू कर दी गई है। और यहाँ पर आप देखो तीसरे चरण की तैयारी है, सोचिए अभी नियुक्ति पत्र मिलने जा रहा है और तीसरे चरण की तैयारी शुरू। इसके तहत जिलों से रिक्त पदों की जानकारी प्राप्त की जा रही है। वहीं मध्य विद्यालय के शारीरिक शिक्षकों के पदों को नियमित बनाने पर भी विचार विमर्श शुरू हो गया है। शिक्षा विभाग जो के के पाठक हैं उनके निर्देश पर विभाग के पदाधिकारियों ने इस संबंध में कार्रवाई शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार मध्य विद्यालय में भी नियमित शारीरिक शिक्षकों को नियुक्त करने का प्रस्ताव तैयार किया जाएगा। इसके बाद इस प्रस्ताव पर कैबिनेट से स्वीकृति ली जाएगी। कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद इन पदों पर नियमित नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। यहाँ पर देखो वर्तमान में शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक का सेवा मध्य विद्यालय में ली जा रही है। इसको नियत वेतन आठ हजार रुपये दिए जाते हैं, इनके आठ हजार से अधिक पद हैं, ठीक है। तो विशेष शिक्षकों के बहत्तर सौ से अधिक पदों पर भी नियुक्ति होगी और पहले चरण में बीस हजार शिक्षकों ने योगदान नहीं किया है, इन पदों को भी तीसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति में शामिल किया जाएगा। साथ साथ में विशेष शिक्षकों के भी सात हजार दो सौ से अधिक पदों पर नियुक्ति की तैयारी चल रही है। इसी माह में पात्रता परीक्षा संभव है। तो आप देख सकते हो कि बीस हजार तो केवल आप समझ लो पहले चरण का है, इस चरण का तो छोड़ ही दीजिए, इसमें तो बानवे हज़ार के आसपास पास हुए हैं, बाकी की सीटें खाली हैं और बानवे हज़ार में से कम से कम बीस हज़ार तो ऐसे होंगे ही, अभी तो मैं कम ही बता रही हूँ, जिनका एक से दो तीन जगह सिलेक्शन हुआ है, तो वो भी तो सीटों की संख्या खाली होगी।
तो इस तरीके से आप देख सकते हो वैकेंसीज ज़्यादा आएंगी। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो तेरह जनवरी को एक, अभी देखो हर जगह अलग अलग डेटा है, कहीं पर बताया जा रहा है कि अस्सी हज़ार शिक्षकों का चयन हुआ है, कहीं पर बानवे हज़ार, और यहाँ पर आप देखिए पटना के गांधी मैदान में पच्चीस हज़ार को, जबकि शेष को जिला व प्रमंडलों में मिलेगा। तेरह जनवरी को एक लाख दस हज़ार चयनित शिक्षक अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तो किस पे भरोसा करें, कितना रिजल्ट आया है, क्योंकि इसके बाद की जो सीटें बचेंगी ना उसी पे आपको Supplementary Result देखने को मिलेगा। BPSC द्वारा पहले चरण के पूरा परिणाम व दूसरे चरण में चयनित एक लाख दस हजार शिक्षक अभ्यर्थियों को तेरह जनवरी को नियुक्ति पत्र मिलेगा। पच्चीस हजार को तो नीतीश कुमार ही अपने हाथ से देंगे एंड इसके लिए वो पटना के गांधी मैदान में समारोह की तैयारी भी करवा रहे हैं। मुख्यमंत्री खुद पाँच सौ लोगों को नियुक्ति पत्र देंगे। ये सब उनतीस जिलों के सफल अभ्यर्थी होंगे, बाकी को उन्हीं के जिले में नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। शिक्षा विभाग अपर सचिव जो के के पाठक हैं, उनके आदेश के अनुसार तेरह जनवरी को गांधी मैदान में तीन बजे नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होगा। पच्चीस हजार अभ्यर्थी जिलों से बसों से गांधी मैदान में लाए जाएंगे। जिला मुख्यालयों में भी तीन बजे समारोह होगा, इसमें जिला के प्रभारी मंत्री शामिल होंगे। तो ये आपका पूरा डेटा है और इन प्रमंडलों के इतने शिक्षक गांधी मैदान में आएंगे तो देख लेते हैं। पच्चीस हज़ार शिक्षक आएंगे, पटना के आठ हज़ार पाँच सौ, सारण के तीन हज़ार, मुंगेर के अट्ठाईस सौ और मगध के अट्ठाईस सौ, तिरहुत के पाँच हज़ार पाँच सौ शिक्षकों को लाया जाएगा। तो ये है तेरह जनवरी को एक लाख दस हज़ार चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों के नियुक्ति पत्र से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। तो चलिए ठीक है, आप इतने लोगों को तो दे ही रहे हैं, बाकी तीसरे चरण के आप देख सकते हो यहाँ पर तैयारी भी शुरू हो चुकी है। बीस हज़ार तो पहले चरण का ही खाली वो सीधा सीधा इसमें जुड़ने वाला है और इस चरण के भी जो भी खाली पद होंगे ना ये भी उसको जोड़ेंगे। बहुत कमी आपको Supplementary Result, क्योंकि ज़्यादा उम्मीद कोई लगा नहीं सकता है। तो ये सारी चीज़ें मुझे आपको बतानी थी, बाकी जो भी डाउट होगा बताना। तो नियुक्ति पत्र जितने भी जिला से अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा वो तो जाएंगे ही पटना में, बाकी को उनके जिले में ही मिल जाएगा। और टीआरई की तैयारी शुरू हो चुकी है, तो जितने लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ है आप अभी से लग जाओ। BPSC TRE वन में कम से कम अगर मैं बोलूँ तो अगर इन्होंने निकाला होता ना तो एटलीस्ट पंद्रह पंद्रह हज़ार तो वैसे भी कोई नहीं सोच, कम से कम पाँच हज़ार ही निकाल देते। अब सोचो बीस हज़ार जोड़ के ये BPSC TRE three लेकर आने वाले हैं, फिर इसमें भी जो तीस चालीस हज़ार बचेगा इसको भी जोड़ देंगे। तो ये Supplementary Result तो बस कहने मात्र का निकल रहा है, ठीक है, वो भी ना निकालें तो कोई बात नहीं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.